नमस्कार, मैं सचिन देंडुल कर बोल रहा हूँ मुझे पता है कि एक्जैम्स कुछी दिनों में स्टार्ट होने वाली है आप मेंसे कहीं लोग टेंस भी रहेंगे मेरा एक ही मेसेज है आपको कि आप से एक्सपेक्टेशन्स आपके मातापिता करेंगे आपके टीचर्स करेंगे आपके बाकी के फैमिली मेंबर्स करेंगे दोस्त करेंगे जहां भी जाओगे सब पुछेंगे कि आपकी तैयरी कैसे चल रही है कितने परसेंट आपको स्कोर करोगे यही कहना चाहूँगा मैं कि आप खुद अपने लिए कुछ टागेट सेट कीजिएगा किसी और के एक्सपेक्टेशन के प्रेशर में मत आईएगा आप मेहनत जरूर कीजिएगा मगर एक रियलिस्टिक अचीवेबल टागेट खुद के लिए सेट कीजिए और वो टागेट अचीव करने के लिए कोशिश करना मैं जब क्रिकेट खिलता था तो मेरे से भी बहुत सारे एक्सपेक्टेशन होते थे पिछले 24 साल में कही सारे कठिन मॉमेंट्स आए और कही कही बार अच्छे मॉमेंट्स आए मगर लोगों के एक्सपेक्टेशन हमेशा रहते थे और वो बढ़ते ही गए जैसे समय बीता गया एक्सपेक्टेशन भी बढ़ते ही गए तो इसके लिए मुझे एक सोलुशन फाइंड करना बहुत ज़रूरी था तो मैंने यही सोचा कि मैं मेरे खुद के एक्सपेक्टेशन रखूँगा और खुद के टागेट्स सेट करूँगा अगर वो मेरे खुद के टागेट्स मैं सेट कर रहा हूँ और वो अचीव कर पा रहा हूँ तो मैं जरूर कुछ ना कुछ अच्छी चीज देश के लिए कर पा रहा हूँ और वो ही टागेट्स में हमेशा अचीव करने की कोशिश करता था मेरा फोकस रहता था बॉल पे और टागेट्स स्लोली स्लोली अचीव होते थे मैं आपको यही कहूंगा कि आप, आपकी सोच पॉजिटिव होनी बहुत जरूरी है पॉजिटिव सोच को पॉजिटिव रिजल्स फॉलो करेंगे तो आप पॉजिटिव जरूर रहिएगा और उपर वाला आपको जरूर अच्छे रिजल्स दे इसकी पूरी उमीद है और आपको मैं best wishes देना चाहूँगा ये exams के लिए एक tension free जाके paper लिखे और अच्छे results पाईए Good luck दोस्तों देखा तेंदुकर जी क्या कह रहे हैं ये expectation के बोज के नीचे मत दबिये आप ही को तो आपका भविश्य बनाना है आप खुद से अपने लक्ष को ताय करें खुदी अपने target ताय करें मुक्त मन से, मुक्त सोच से, मुक्त सामर्थ से मुझे विश्वाब है कि सचिन जी की ये बात आपको काम आएगी